Welcome to exam Sahpathi. आज हम लोग नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, वो है हमारा अरस्तू। प्लेटो समाप्त हो चुका है। प्लेटो के संबंधित आप वीडियो देखने के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, ठीक है ना। तो अरस्तू का जन्म कब हुआ था? तो तीन सौ चौरासी ईसा पूर्व में हुआ था। और इसकी मृत्यु कब हुई? 322 ईसा पूर्व में इसकी मृत्यु हुई। तो अरस्तू से संबंधित अलग-अलग जो है टॉपिक्स में हम लोग तीन चार वीडियो में इसको पूरा कवर कर लेंगे। आज की वीडियो में हम लोग केवल इससे संबंधित कुछ सामान्य तथ्यों को देखेंगे, ठीक है ना। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो प्लेटो से संबंध, अरस्तू से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य को देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसकी पुस्तक को। तो ये इसकी पुस्तक जो प्रमुख पुस्तक है वो है आपकी पॉलिटिक्स या पॉलिटिकस, ठीक है ना, इस तरह से लिखा हुआ आपको मिलता है। तो सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक जो है ये पॉलिटिकस है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया, आपको याद होना चाहिए। इसके अलावा द कॉन्स्टिट्यूशन और एथेंस का संविधान भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि आपका पॉलिटिकस, ठीक है ना। तो एथेंस का संविधान, द कॉन्स्टिट्यूशन और पॉलिटिकस ये किसकी पुस्तकें हैं? तो ये आपके अरस्तू की पुस्तक है। अरस्तू का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो अरस्तू का जन्म मकदूनिया के तट पर स्टेगीरा नामक स्थान पर हुआ था। तो स्टेगीरा नामक स्थान पर मकदूनिया के तट पर हुआ था किसका नाम जन्म? तो अरस्तू का जन्म। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपसे पूछी जाती है वो ये पूछी जाती है कि राजनीति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो राजनीति विज्ञान का जनक जो है किसे माना जाता है? तो वो अरस्तू को माना जाता है, ठीक है। इसके अलावा संविधानवाद का जनक किसे कहा जाता है? तो संविधानवाद का जनक ये भी किसे कहा जाता है? अरस्तू को। किस, क्योंकि इसने राज्य या फिर संविधान को क्या किया था, इसने जो है अलग-अलग पार्ट में बांटा था, ठीक है ना। तो अभी जो है जब आपको संविधान के बारे में बताया जाएगा तब उसको यहाँ पे डिस्क्राइब किया जाएगा। डनिंग ने क्या कहा है? तो डनिंग ने कहा है कि राजनीतिक सिद्धांतों के इतिहास में अरस्तू का सर्वप्रथम महत्व, सर्वप्रमुख महत्व इस तथ्य में है कि उसने राजनीति को एक स्वतंत्र विज्ञान के रूप में स्वरूप प्रदान किया, ठीक है ना। तो राजनीति को एक स्वतंत्र विज्ञान के रूप में जो है किसने स्वरूप प्रदान किया है? तो वो किया है अरस्तू ने, ठीक है ना। इसको राजनीति विज्ञान का जनक और संविधानवाद का जनक भी कहा जाता है। अरस्तू ने सत्रह वर्ष की अवस्था में प्लेटो के अकादमी में प्रवेश किया। तो जब आपको प्लेटो बताया गया था तो वहाँ पे बताया गया था कि प्लेटो के जो आपकी प्रमुख आप स्कूल समझ सकते हो या विद्यालय समझ सकते हो, उसका नाम क्या था? उसका नाम था अकादमी, ठीक है ना। तो प्लेटो की अकादमी में प्रवेश लिया था अरस्तू ने सत्रह वर्ष की अवस्था में। और अरस्तू जो है अगले बीस वर्ष तक, बीस वर्ष प्लेटो की मृत्यु तक यहाँ पर अध्ययन किया, यानी कि अगले बीस वर्षों तक सत्रह वर्ष की अवस्था में इसने यहाँ पे प्रवेश लिया था अकादमी में और अगले बीस वर्षों तक यहाँ पे अध्ययन किया था जब तक कि प्लेटो की मृत्यु नहीं हो गई, ठीक है ना। प्लेटो अरस्तू को अकादमी का मस्तिष्क या शरीरधारी बुद्धिमत्ता कहा करता था। तो इस वर्ड, इसके लिए नौस वर्ड यूज किया गया है, शरीरधारी बुद्धिमत्ता, ठीक है। नौस कहा करता था कौन? प्लेटो कहता था किसे? अरस्तू को। तो अरस्तू किसका शिष्य हो गया? अरस्तू तो प्लेटो का शिष्य हो गया, लेकिन अरस्तू का शिष्य कौन था? तो अरस्तू का शिष्य था सिकंदर, ठीक है। सिकंदर जिसने भारत पे आक्रमण भी किया था, वो किसका शिष्य था? वो अरस्तू का शिष्य था, ये भी आप याद रखेंगे।
एथेंस में अरस्तु ने अपना एक निजी शिक्षालय स्थापित किया जो कि लीसियम के नाम से विख्यात हुआ। तो आपसे ये दोनों अंतर आप जरूर याद रखना। अकादमी किसकी है? अकादमी जो आपका संस्था है ये प्लेटो की थी, ठीक है। लेकिन जो शिक्षालय स्थापित किया गया अरस्तु के द्वारा उसका क्या नाम था? उसका नाम है लीसियम। तो ये दोनों आपसे एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है ना। अकादमी किसकी है? प्लेटो की है। और लीसियम किसकी है? तो लीसियम है आपकी अरस्तु की, ठीक। तो इसने अपना एक शिक्षालय स्थापित किया था लीसियम नाम से। अरस्तु नीति शास्त्र को वैयक्तिक भलाई का शास्त्र तथा अर्थशास्त्र को घरेलू भलाई का शास्त्र कहता था, ठीक है। ये दोनों भी चीज़ आप याद रखेंगे कि जो नीति शास्त्र है इसको क्या कहता था? इसको कहता था वैयक्तिक भलाई का शास्त्र, ठीक है, व्यक्तिगत भलाई का शास्त्र नीति शास्त्र को कहता था। जबकि अर्थशास्त्र को क्या कहता था? घरेलू भलाई का शास्त्र, ठीक है। तो ये दोनों अंतर याद रखेंगे कि अर्थशास्त्र को घरेलू भलाई का शास्त्र कहता था अरस्तु और नीति शास्त्र को वैयक्तिक भलाई का शास्त्र कहता था। राजनीतिक राजनीति शास्त्र के संबंध में उसका कथन क्या है? उसने कहा है कि यह समस्त मानव समाज के कल्याण का प्रतिपादन करने वाला शास्त्र या फिर सर्वोच्च विज्ञान है। तो आपसे एग्जाम में पूछा जा चुका है कि राजनीति शास्त्र को सर्वोच्च विज्ञान की संज्ञा किसने दी है? तो सर्वोच्च विज्ञान राजनीति को किसने कहा है? तो वो कहा है अरस्तु ने, ठीक है ना। तो सर्वोच्च विज्ञान किसने कहा है राजनीति शास्त्र को? अरस्तु ने कहा है। मैक्सी ने अरस्तु को प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक या प्रथम वैज्ञानिक विचारक भी कहा है। तो ये आपसे पूछा जा चुका है कि प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक अरस्तु को किसने कहा है? तो ये कहा है मैक्सी ने, ठीक है। मैक्सी जो है ये भी एक विचारक हैं। इन्होंने अरस्तु को जो है प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक या फिर राजनीतिक विचारक, प्रथम वैज्ञानिक विचारक कहा है। ओके, अगला हमारा है अरस्तु यथार्थवादी और व्यवहारिक विचारक हैं, ठीक है। ये जैसे कि आपका अभी आपने देखा कि प्लेटो क्या था पिछले वीडियो में, वो आपका आदर्शवादी विचारक था, लेकिन अरस्तु क्या है? अरस्तु एक यथार्थवादी विचारक है और व्यवहारिक विचारक है, ठीक है। वह सदैव मध्यम मार्ग का प्रतिपादन करता है, ठीक है। तो मध्यम मार्ग का दार्शनिक कौन है, ये आपसे एग्जाम में पूछा जा चुका है। मध्यम मार्ग का प्रतिपादन कौन सा जो है आपका दार्शनिक करता है, तो वो है आपका अरस्तु, ठीक है। तो ये तथ्य आप जरूर याद रखेंगे। मध्यम मार्ग का प्रतिपादन करने वाला दार्शनिक कौन है, तो वो है आपका अरस्तु। और इसको मध्यम मार्ग का दार्शनिक किसने कहा था, तो केटलिन ने जो है इसको क्या कहा था, मध्यम मार्ग का, मध्यम वर्ग का दार्शनिक, ठीक है। तो मध्यम वर्ग का दार्शनिक जो है किसने कहा, तो ये कहा था केटलिन ने। अरस्तु की पद्धति आगमनात्मक और अनुभाविक है। तो आगमनात्मक पद्धति जो है किसकी है, तो ये है अरस्तु की, ठीक है। अरस्तु ने कौन सी पद्धति जो है अपनाई थी, तो ये थी आग, आगमनात्मक पद्धति और अनुभवों पर आधारित अनुभाविक पद्धति, ठीक। ये भी आपसे पूछा गया है आगमनात्मक पद्धति जो है किसने अपनाई थी, तो ये आपके अरस्तु थे।
मानव प्रकृति की व्याख्या करने के लिए अरस्तु ने जून पॉलिटिकॉन शब्द का प्रयोग किया है। किसके लिए जून पॉलिटिकॉन शब्द का प्रयोग किया, ये भी इंपॉर्टेंट है। मानव प्रकृति की व्याख्या करने के लिए जून पॉलिटिकॉन शब्द का प्रयोग किसने किया? अरस्तु ने किया है। और जून पॉलिटिकॉन का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है राजनीतिक प्राणी, यानी कि पॉलिटिकल एनिमल। और अरस्तु ने ही कहा है कि व्यक्ति एक राजनीतिक प्राणी है। बहुत बार आपसे पूछा गया है कि किसने कहा है कि व्यक्ति एक राजनीतिक प्राणी है, तो ये कहा है अरस्तु ने। और इसके लिए जो है कौन सा शब्द उपयोग किया है इसने? जून पॉलिटिकॉन शब्द का उपयोग किया है मानव की प्रकृति की व्याख्या करने के लिए अरस्तु ने। ठीक, अरस्तु ने कुल मिलाकर लगभग 400 ग्रंथों की रचना की, ये भी इंपॉर्टेंट है, लगभग 400 ग्रंथों की रचना की। और बार्कर ने पॉलिटिक्स को राजनीति की सर्वश्रेष्ठ रचना कहा। तो पॉलिटिक्स, द कॉन्स्टिट्यूशन और एथेंस का संविधान, ये तीन आपको बताया गया था, इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो इसको आप याद रखना, ठीक है ना। तो जो इसकी पॉलिटिक्स, जो आपकी पॉलिटिकस या पॉलिटिक्स जो आपकी इस, इसकी रचना थी अरस्तु की, इसको राजनीति का सर्वश्रेष्ठ रचना किसने कहा है? तो ये कहा है बार्कर ने, ठीक है। तो बार्कर ने पॉलिटिक्स को राजनीति की सर्वश्रेष्ठ रचना कहा है, ये भी याद रखेंगे। पॉलिटिक्स अरस्तु की सर्वप्रमुख रचना है और यह आठ भागों में विभाजित है। ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि पॉलिटिक्स जो है, देखिए पॉलिटिक्स इसकी सर्वप्रमुख रचना है तो उससे संबंधित क्वेश्चन आपसे बन सकते हैं। तो पॉलिटिक्स के पॉलिटिक्स को राजनीति का सर्वश्रेष्ठ रचना किसने कहा? बार्कर ने कहा। पॉलिटिक्स कितने भागों में विभाजित है? तो ये आठ भागों में विभाजित है। पॉलिटिक्स की रचना किसने की है? तो अरस्तु ने करी है। इसके अलावा आप याद रखना कि अरस्तु ने अपने समय में कुल एक सौ अट्ठावन संविधानों का तुलनात्मक अध्ययन करके अपने महत्वपूर्ण सिद्धांतों का प्रतिपादन किया था, ठीक है। तो अपने महत्वपूर्ण सिद्धांतों का प्रतिपादन करने के लिए इसने एक सौ अट्ठावन संविधानों का अध्ययन किया था, ओके। जिनमें से वर्तमान में कौन सा उपलब्ध है? तो केवल एथेंस का संविधान विद्यमान है। तो एथेंस का संविधान भी जो है किसकी रचना है? ये आपके अरस्तु की रचना है, ओके। तो वर्तमान में केवल एथेंस का संविधान विद्यमान है। एक सौ अट्ठावन संविधानों का इसने तुलनात्मक अध्ययन करा था। अतः अरस्तु को तुलनात्मक राजनीति का प्रवर्तक माना जाता है। तो ये भी आप याद रखना, ठीक। अरस्तु को जो है तुलनात्मक राजनीति का प्रवर्तक माना जाता है, राजनीति विज्ञान का जनक माना जाता है, ठीक है ना। और इसने जो है राजनीति विज्ञान को क्या कहा था? सर्वोच्च विज्ञान कहा था, इसको विज्ञान की संज्ञा दी थी किसने? अरस्तु ने, ठीक है। तो ये हमारे महत्वपूर्ण तथ्य थे अरस्तु से संबंधित, ठीक है। अगले वीडियो में हम लोग कुछ और देखेंगे अरस्तु से, अरस्तु के विचार, राज्य पर विचार या फिर नागरिकता पर विचार, ठीक। तो अगर आप यहाँ तक देख रहे हैं तो वीडियो अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कर दिया कीजिए, ठीक है। जो भी आपके इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, वीडियो को आप लाइक कर दिया कीजिए। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।